Hello everyone, I am Ankur from American Institute. मैं हूं आपका ट्रेनर अमेरिकन, जहां आप सीखते हैं अंग्रेजी बोलना। दोस्तों, इंग्लिश एक ऐसी भाषा है जिसमें हर दिन कोई ना कोई नया शब्द जुड़ता रहता है और सारे नए शब्द याद रखना तो बहुत मुश्किल हो सकता है, लेकिन जो वर्ड्स इंग्लिश में बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते हैं उन्हें याद रखने में ज़्यादा परेशानी नहीं होती। जी हाँ, आज के इंग्लिश लेसन में हम सीखेंगे मॉडर्न इंग्लिश में इस्तेमाल होने वाले कुछ मॉडर्न वर्ड्स और उनका इस्तेमाल। दोस्तों, मैं नहीं चाहता कि मेरे स्टूडेंट्स को ये वर्ड्स पता ही ना हो, उनको तो पता होने ही चाहिए। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज का लेसन बिना देर किए और देखते हैं पहला मॉडर्न वर्ड कौन सा है। तो पहला मॉडर्न वर्ड है बिंज वॉच। I am sure ये वर्ड आपने कहीं ना कहीं इंग्लिश में सुना होगा या पढ़ा होगा। बिंज वॉच का मतलब होता है कि किसी प्रोग्राम या कि, किसी टीवी सीरियल के सारे एपिसोड्स एक बार में देखना। जी, कई बार ऐसा होता है कि हमें इतना इंटरेस्ट आता है कि हम सारे एपिसोड्स एक ही बार में देख लेते हैं। ये वर्ड ज़्यादातर इंटरनेट पर आने वाले वेब सीरीज को देखने के लिए इस्तेमाल होता है। ये एक एक्शन है और समय के अकॉर्डिंग इसकी फॉर्म्स चेंज हो जाएंगी। चलिए देखते हैं इस वर्ड का इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। एक एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको समझाता हूं। जैसे एक लंबी फ्लाइट बहुत अच्छा समय है पूरी वेब सीरीज को देखने का। जी, जैसे आप फ्लाइट में होते हैं, आपके पास टाइम भी होता है और आप बोर भी होते हैं और उस टाइम को आप एंजॉय करना चाहते हैं, तो इसे आप इंग्लिश में कैसे बोलेंगे? A long flight is a great time for binge watching a whole web series. एक और एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको समझाता हूं। I binge watched all episodes of Asur on Netflix yesterday. मैंने कल एक बार में नेटफ्लिक्स पर असुर के सारे एपिसोड देख डाले। अगर आप भी वेब सीरीज देखने के शौकीन हैं और आप नेट पर कोई वेब सीरीज देखते हैं तो इस वर्ड के द्वारा आप भी इंग्लिश को इस तरीके से बोल सकते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला मॉडर्न वर्ड कौन सा है। ईयर बम। ईयर बम, यहां पर हम किसी भी कीड़े की बात नहीं कर रहे हैं। ईयर बम का इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपने कोई गाना सुना हो या आपने कोई धुन सुनी हो और वो आपके दिमाग या जहन में रह जाती हो और आप उसे बार बार गुनगुना रहे होते हैं। होता है ना कि कई बार हमें कोई म्यूजिक बहुत अच्छी लग जाती है और वो हमारे जहन में ही रह जाती है। वहां पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बता देता हूं।
बादशाह का वो नया गाना कितना अच्छा है, दिमाग से जा ही नहीं रहा। That new Badshah song is such an earworm. देखा आपने इसका कैसे इस्तेमाल हुआ? दोस्तों, ये काफ़ी आसान है और काफ़ी मॉडर्न है। यही फ़ायदा होता है न्यू Vocabulary को सीखने का। आप अपनी बात कम से कम शब्दों में एक्सप्रेस कर पाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला मॉडर्न वर्ड कौन सा है। Look alike. Look alike. Look का मतलब पता है, अलाइक का मतलब पता है, और लुक अलाइक का मतलब होता है किसी की तरह दिखने वाला। फॉर एग्जाम्पल, वह प्रियंका चोपड़ा जैसी दिखती है। She is a Priyanka Chopra look alike. दोस्तों, यहां पर मैंने एक सेलिब्रिटी का नाम लिया है। आप अपने किसी फ्रेंड का नाम ले सकते हैं और बता सकते हैं कि वो उसकी तरह दिखता है, वो उसकी तरह दिखती है, ठीक है? और वहां पर आप इस शब्द का उपयोग कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला मॉडर्न वर्ड कौन सा है। दोस्तों, I am sure आपको ये वर्ड्स काफी अच्छे लग रहे होंगे। नोट करते जाइए, ध्यान से सुनिए, ओके? चलिए अगला वर्ड है चैटी। चैटी, चैटी का क्या मतलब होता है? तो दोस्तों, चैटी का मतलब होता है फ्रेंडली तरीके से लोगों से बातें करना या फिर बातूनी होना। दोस्तों, टॉकेटिव भी इसी का मतलब होता है, बट चैटी काफी मॉडर्न वर्ड है, राइट? फॉर एग्जाम्पल, पहले मैं बहुत शर्मीली और चुप हुआ करती थी, लेकिन अब मैं बहुत बातूनी हूँ। I used to be shy and quiet, but now I am quite chatty. दोस्तों, चैटी होना कोई बुरी बात नहीं है, ये किसी भी तरीके का इंसल्ट नहीं है। लोग होते हैं जिन्हें बात करना अच्छा लगता है, एक्सप्रेस करना अच्छा लगता है। एक और एग्जाम्पल, तुम्हारा दोस्त बहुत बातूनी था, your friend was very chatty. तो आपने देखा मैंने कैसे अलग-अलग सिचुएशंस में इन मॉडर्न वर्ड्स का इस्तेमाल किया। तो दोस्तों, आज के लेसन में हमने सीखे कुछ न्यू मॉडर्न वर्ड्स जो मॉडर्न इंग्लिश में यूज किए जाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको आज का लेसन डेफिनेटली पसंद आया होगा और आप इन वर्ड्स को ज़रूरत पड़ने पर इस्तेमाल कीजिएगा। और आपको इन वर्ड्स में से कौन सा वर्ड अच्छा लगा, मतलब आपका फेवरेट वर्ड कौन सा है, और आपको ये वीडियो कैसा लगा लिखकर ज़रूर बताइएगा। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में किसी और दिलचस्प लेसन के साथ। Till then, keep practicing, keep smiling, take care and bye.